नमस्कार, अमन त्रिपाठी के साथ आप देख रहे हैं aam aadmi. लगातार बढ़ती महंगाई ने aam aadmi की कमर ही तोड़ दी है। महंगाई का सबसे बुरा असर घर के बजट पर पड़ रहा है। किराना सामग्री में हुई बेतहाशा बढ़ोतरी से लोगों के घरों का बजट बिगड़ गया है। पिछले कुछ महीनों से बढ़ते खाद्य तेलों के दामों से परेशान लोगों के लिए एक राहत भरी खबर लेकर आया हूं। अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में पाम तेल के भावों में गिरावट आने से भारतीय खाद्य तेलों की कीमतों में कमी आने लगी है। तेल की कीमतों में आई गिरावट का ही असर है कि पिछले एक महीने में सोया ऑयल की कीमत एक सौ तिरासी रुपये प्रति लीटर से गिरकर एक सौ पैंसठ रुपये प्रति लीटर हो गई है। यह गिरावट एक माह में पाम ऑयल की कीमतों में गिरावट के चलते हुई है। तीस दिन पहले पाम ऑयल एक सौ छियासठ रुपये प्रति लीटर था, जो अब एक सौ अड़तालीस रुपये प्रति लीटर हो गया है। वहीं एक महीने पहले मूंगफली तेल भी दो सौ ग्यारह रुपये प्रति लीटर के भाव से बिक रहा था, जो अब दो सौ सात रुपये प्रति लीटर हो गया है। बताया जा रहा है कि इंडोनेशिया में पाम प्रोडक्शन सीजन शुरू हो गया है, इसलिए कीमतों में जोरदार गिरावट देखने को मिल रही है। वहीं घरेलू मार्केट में केंद्र सरकार द्वारा इंपोर्ट ड्यूटी में कटौती करने से भी तेलों की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई है। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में पाम ऑयल की कीमतों में और गिरावट हो सकती है। फिलहाल आंकड़ों पर एक नज़र डालें तो एक दिन में पाम ऑयल की कीमतों में करीब सात फीसदी की गिरावट दर्ज की गई है। मलेशिया में पाम ऑयल के भाव तीन हज़ार आठ सौ पचास रिंगिट के नीचे चला गया है। इंडोनेशिया में पाम प्रोडक्शन बढ़ने से खाने के तेल की कीमतों में कमी आई है। वहीं सरकार ने एफएमसीजी कंपनियों को खाने के तेल की कीमतों में दस फीसदी और कटौती करने के लिए कहा था और इंपोर्ट ड्यूटी में भी भारी कटौती की थी। इसके बाद एफएमसीजी कंपनियों ने खाने के तेल की कीमतों में दस से पचास फीसदी की कटौती भी की थी। इसी के साथ अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, साथ ही हमारे पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद।